नमस्का के स्वर्णिम सफर को सलाम करते हुए आगास करते हैं आज के अपने इस विशेश अंका हम अपने आज के इस विशेश का रिक्रम का नमस्कार है के स्वर्णिम स्वर्णिम सवर्णिम सवर्णिम सप्रम करते हैं यम सब्सक्रम करते हैं और आज इस विशेश अंपनान है एक भावना है अपने सपनों को साकार कर दिखाने का, खुले आफों से सपनों को सच कर दिखाने का, हमारे महत्माओं ने भी कई सारी सपने देखे और उन सपनों को सच कर दिखाने का मूल मंत्र भी हमें दिया, और आपको ये भी बता दे चले कि दूर दर्शन के खास कारिकम भिहार भ्यान हमारी प्रमुक्ता होती है कि अपने कारिकम के जर्ये आपको उन मूल मंत्रों तक हम पहुंचाएं उनके विशारों जे अवगत कराएं जो हम सभी के लिए एक रत्म से कम नहीं होता और हम सभी के लिए प्रेड़ना सोथ होते हैं तो आईए एक नजर सबसे पहले डालते हैं हमारे महात्माओं के सोविशार पर हो सकता है आप कभी न जान सकें कि आपके काम का क्या परिणाम हुआ लेकिन यदि आप कुछ करेंगे नहीं तो कोई परिणाम नहीं होगा आपका लक्ष किसी जादू से नहीं पूरा होगा बल्गे आपको ही अपना लक्ष प्राप्ट करना पड़ेगा एक एतिहासिक दिन है और इसी दिन से दूरदर्शन ले लोक सेवा प्रसारंग का जो दियम है वो आरंग किया शुरुवात के और दुनिया भर में आज जो है विशुभर में जो दूरदर्शन है सबसे बरा लोक प्रसारंग जो केंद्र है लोग पर सारिक सेवा जो है उसके रोप में लगता समर्पित है और उसकी सेवा देने जा रहा है आपको ये भी बता दे चले कि आज का हमारा जो ये खास का अइकम है वो दूर दर्शन दिवस पर ही आधारित होगा और इसी के साथ बरही खुशी के साथ अज हम दूर दर्शन दिवस के बासक्वी अस्थापना दिवस को मनाने जा रहे हैं जी हाँ बहुत सारी बाते आज हमारे इस खास अंक में होने वाली इसके लिए हमारे साथ तीन विशिश्ट अतीती भी मौजूद है लेकिन हम उनसे आपका परिचे कराएंगे इसके पहले हम आपको दिखाना चाहते एक छोटी से डॉक्यमेंटरी छोटी से फिल्म जो की दूर दर्शन के सफर पर आधारी थे तो चलिया आए नज़र डालते हैं इस सफर पर दर्शकों से दूर दर्शन समाज में अपनी भूमी का अदा करता आ रहा है आज हम दूर दर्शन का स्थापना दिवस मना रहे हैं आज ही के दिन वर्ष 1969 में दूर दर्शन की शुरुवात हुई दिल्ली में एक छोटे से ट्रांस्मीटर के माध्यम से इसका पहला प्रसारन किया गया उन दिनों दूर दर्शन का प्रसारन नियमित रूप से नहीं हुआ करता था लेकिन पंद्रह दस्त 1965 से पांच मिनट के नियमित न्यूज बुलेटिन की शुरुवात हुई दूर दर्शन की पहली नियूज रीडर बनने का गौरब प्रतिमा पुरी को हासिल हुआ 1967 से कारिक्रम क्रिशी दर्शन की शुरुवात हुई जिसके द्वारा दूर दर्शन देश में हरित क्रांती का सूत्रधार बना 1975 में दूर दर्शन का प्रसारन मुंबई एवं अमरित सर से भी शुरू किया गया 1975 तक दूर दर्शन सिर्फ साथ शहरों तक ही सिमित था एक अप्रेल 1976 में दूर दर्शन को आल इंडिया रेडियो से अलग किया गया इसी बीच 1982 में भारत में रंगीन टेलिवीजन का आगाज हुआ एशियन गेम्स हम लोग और बुनियाद जैसे धारवाहिकों की वजह से दूर दर्शन की पहुँच आम जन्मानस तक हुई 1987 में प्रसारित रामायन और 1989 में प्रसारित महाभारत ने दूर दर्शन की लोक अप्रियता को नई उचाईयों तक पहुँचाया 23 नवंबर 1997 को प्रसार भारती का गठन किया गया और तब से दूर दर्शन का प्रसारण इसके अंतरगत किया जा रहा है 2003 में दूर दर्शन के 24 घंटे के न्यूज चैनल डीडी न्यूज की शुरूआत हुई 2004 में निहशुल के डीटियत सेवा डीडी डाइरेक्ट को भी शुरू किया गया 26 माई 2015 को किसान भाईयों के लिए खेती बाड़ी एवं आवश्यक जानकारियों के लिए डीडी किसान चैनल की शुरूआत की गई डीडी किसा बदलते भारत की शार पदलते वाक्त और बरती तक्नीक के सहारे दूरदर्शन अब डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भी उतर चुका है डीबी भी टीटू के जरिये इस समय दूरदर्शन के पांच चैनलों का प्रसारन किया जा रहा है जिसमें डीडी नेशनल, डीडी न्यूज, डीडी भारती, डीडी स्पोर्ट्स और डीडी किसान या क्षेत्रिये चैनल सामिल है दूरदर्शन राष्ट्रिये एवं क्षेत्रिये चैनलों के माध्यम से देश का सबसे बड़ा ब्रोड़कास्टर है आज दूरदर्शन की पहुंच देश की लगभग 90 फिस दिया बादी तक है अपनी जड़ों की तरफ लोटने, जड़ों से जोडने, उस पर संबाद करने और सही माइने में जनमाध्यम बनने की ताकत आज भी सिर्फ दूरदर्शन में है बविश्य में भी दूरदर्शन अपनी सेवाएं आम लोगों तक पहुंचाता रहेगा दूरदर्शन देश का अपना चैनल, देश का पहला चैनल दूरदर्शन ने सूचना, संदेश और मनुरंजन के साथ साथ देश को एक सूत्र में बांधने का भी काम किया है भारत की आवाम को एक स्वर देने का जो काम किया है वो दूरदर्शन ने किया भी आपने नजर डाला इसके सफर पर आपने देखी एक जलत और अब हम विस्तार में इस पर बात करेंगे अपने आज ये खास महमान से बिलकुल पेड़ना और हमें खोशी और हमें गरब हो रहा है कि दूरदर्शन अपने 62 अस्थापना दिवस बरे हाच शोलास के साथ मना रहा है और हमें भी काफी गरवी के आज इस पर हम चर्चा भी कर रहे हैं और काफी सारी जो बाते हैं वो जानेगे दूरदर्शन डिवस को लेकर मैं बता दू कि दूरदर्शन का जिकर जब भी हम करते हैं तो कई सारी जो कहानिया है जो अतिस से जोड़ी जो खुब सूरत यादे हैं हमारे जहन में ताजी हो जाती है और उन्हीं सब बातों को चर्चा करेंगे और इसी के सालत वर्तमान में जब देखते हैं कि करवाना चाहूँगा आपको हमारे वहधी खास मेंमान दूरदर्शन केंजर पटना के महानिदेशक राजियों सिनाजी का बहुत-बहुत स्वागत हैं तीसरी खास मेंमान मौझूद है आप हैं श्वेता सिंग उपनिदेशक न्यूज आपका बहुत-बहुत स्वागत सबसे पहले राजीव जी में आप से एक प्रशन करना चाहूंगी कि किसी भी मीडिया के लिए पचास वर्ष से अधिक का सफर तैकर पाना अपने आप में बहुत माइने रखता है बहुत मैत वपूर रखता है बासट वर्ष का सफर तैकिया है दूरदर्शन ने और प्रसा इसमें सबसे बड़ा रॉल मेरे विचार से टेकनिकल है क्या कि अगर हम लोग टेकनिकल एडवांस नहीं करते तो आज जहां तक हमारी पहुंच है वहां पहुंच ही नहीं पाते प्रोग्राम बनता है बहुत अच्छे अच्छे अभी भी बन रहे हैं लेकिन इतको लोगों तक पहुचाने का काम तक्निकी विवाग का था और जैसे जैसे पिछले 62 साल में बदलाव आता गया हम लोग दीरे दीरे चेंज करते गए पहले माइक्रोवेब पे थे फिर सेटला प्रोग्राम बनते हैं वह मैक्सिमम लोग तक पहुचा पाथ है तो मेरे विजार से टेकनिकल ही एडवानस्मेंट के चलते हम लोग इतना आगे पड़े हैं जी बिल्कुल करना चाहिए और एक बात अगर कुछ बदला हुआ है तो कितना खास है यह दूरदाशन के राकेश जो आपने कहां बदला बदला डफिटली हम बदले हैं क्योंकि समय के साथ अगर हम नहीं चल दे तो हम पिछड जाते हैं we have advanced in all the friends मैं एक ही नहीं कहूंगे कि सिर्फ प्रोग सब्सक्राइब करते हैं तो जनता भी हमें देखना पसंद करती हम लोग को प्रिय कितने हैं मैं यह नहीं कहते हैं मगर ट्रस्ट वर्दी हम हैं यूँकि जब हम लोगों की ट्रेनिंग होती थी तो विवे टॉट टूट ट्री थेंक्स ABC दूरदर्शन के लिए तीन वाते थ तीनों में हम कभी compromise नहीं करते हैं आपको अपने तत्यों को accurate देना होता है credibility को कभी हम lose नहीं करते हैं और चीजें crisp और brief करके हम प्रस्तुद करते हैं तो अभी जो वक्त है वो उसी हिसाब से हम धले भी हैं बदलाव है बदलाव की बयार जो आई है वो positive सकरात्मक है तो मैं कहूंगी कि हम लोग नहीं बदले हादूर दर्शन पहले जैसा जो कहिए कि हमारा ट्रस्ट था जनता हम पर विश्वास करती थी वो आज भी करती है और आगे भी करती रहेगी उसमें मैं बदलाव नहीं कहूंगी वो continued रहेगा बट वी हाव चेंज अस पर दर प्रसें नॉ कि सर इतने वर्षों का आपका प्रोग्रामिंग का अनुप हो गया है और जब दूर्दर्शन ने का पहला प्रसारण प्रिवात्मक्त तौर पर सैक्षिक और विकास के तौर पर आदे घंटे का कारिक्रम दिखाया जाता था तब के सफर से लेकर कि अब तक के सफर को आप नजरीय से कैसे देखते हैं क्या कहना चाहेंगे? जन संचार के माध्याम से चीजों को और सुचनाओं को जन संचार के माध्याम से लोगों को तक पहुंचाना उसमें विकास की गति को भी लोगों को दर्साना होता है तो जन संचार के माध्याम से के द्वारा हम जो लोगों तक पहुंचाते हैं वो हमारा तरीका है मनरंजन त परियोगिक तौर पर उसका किया गया क्यांकि जन संचार के माधमों में पहले धौनी के ओल और अल्डिनी अरेड हुआ करता था तो उसमें के धौनी के ओल थी लेकिन चीजों की अगटाओं की विस्वचनिता और उसका प्रभाव सबसे ज़्यादा होता है जब धौनी के साथ साथ दिर से भी आम दे इसलिए सरकार ने उसमें समझा कि धौनी के दूर्दसन के स्थापना होई और दूर्दसन का सफर चलता रहा पहला दिल्ली के बाद 1902 में मुंबई के अंदर खुला फिर आगे चलकर 1973 में स्री नगर और अमरितर खुला फिर 75 में कलकत्ता, मंदरहास और लगनों हुआ और उसी सिलसिले में पटना दूर्दसन के सापन 1990 में हुई तो यह सिलसिला चलता रहा और हमारा नेटवर्क जो है आज भी दुनिया में चाइना के बाद सबसे बड़ा नेटवर्क है और जो हमारा उदेश है वो आज भी हम पूरा कर रहे हैं और लोगों को जन संचार के माधियम से अपने विकास की सुचनाओं को करते हैं माठी के गुंज एक हमारा लोग ग्रीक का कार्शक्रम हुआ करता था उस जमाने में जब टीवी के सुरुवात हुई थी तो मैं यह इसलिए बता रहा हूं कि छेत्रे कार्शक्रम इतने पॉपलर हमारे माधम इतना पॉपलर है कि सबर्ब में और ग्रामी एरिया मे जब इसका कार्शक्रम का प्रसान होता था तो सड़क जाम हुआ करता था लोगों के भीड़ी इतनी हो जाती थी कि लोग सड़क जाम हो जाते थे इस पर मैं यह उधान आपको इसलिए बता रहा हूं कि यह उजमाने की बात है और आज जैसा कि आपने कहा है कि आज भी आज है इसलिए उसकी उसको आज भी हम पूरा कर रहा है इसलिए हमारे देश के लिए और चनता की भलाई के लिए यह बहुत अच्छा है अभी भी आज के दिन में बिल्कुल चुकि आज इंपॉर्टेंस आप दडें यानि कि आज दो दिवस मनाया जा रहा है पहला तो यह कि द पून बात और कि आज इंजिनिरस डे भी है तो हम जरूर चाहेंगे इस पर एक सवाल आपसे जरूर करो कि देश और दुनिया की प्रगति में इंजिनिरस के जो भूमिका होती है काफी एहमानी जाती है चाहिए फिल्ड इसका कोई भी हो और इसी के साथ कोई भी फिल्ड हो इंजिनिर्स को किस तरह आप याद करना चाहेंगे किस तरह उन क्रिडिट देना चाहेंगे शेयर देना चाहेंगे आप जो भी प्रगति पिछले 10 साल या 20 साल में हमें नजर आ रहा है हिंदुस्तान में खास करके हम यहीं की बात कर सकते हैं तो वो टेक्निकल जो चेंज आया हर जगह दूरदर्सन से लेकर पूरी फिल्ड में जो टेक्निकल चेंज आया जो जिस पे रिसर्च हुए काफी कुछ रिसर्च हुए और आज के डेट में हम लोग एट पार किसी भी बाहर कंट्री से हैं टेक्निकली हम टेक्निकली हम लोग इतने ही स्ट्रॉंग है हमारे यहां सैद इंजिनियर बीटेक की डिग्री लेने वाले इंडिया में वर्ल्ड में सबसे जादा ही होते हैं तो आज के आज अगर जो लोग दूसरे फिल्ड में काम कर रहे हैं तो उनका एप्रोच जो होता है वो टेक्निकल हो जाता है और इसके चलते क्या है कि आपको आउटकम निकलता है और वो आपके सामने नजर आ रहा है पुझे इंडिया में पिछले 10 साल और आप पिछले खासकर 10 साल क को आप देखिए हर जगह हर छेतर में टेक्निकली हम लो बहुत स्टॉंग हो जाए सॉफ्वेर हो हाडवेर हो हर जगह टेक्निकली स्टॉंग हो और हमारे साथ आज तीन बेहदी खास महमान है जिनसे हमारी बात्रीत हो रही है तो मेरा अगला सवाल श्वेतर जी आप से है आप जाना चाहूं कि आज कि इस दौर में तबाम चैनलों की भीड में भी दूरदर्शन की जो पहचान है उसकी जो कारिय शहली है वो सबसे विशिष्ट है और खासकर अगर में बात करूं समाचार की तो एक नाम आता है जब हम आथेंटिसिटी की बात करते हैं तो दूसर नाम आता है दूर्दर्शन क्या कहना चाहेंगे आपस पर प्रेणा इन फाक्ट मैंने भी बदाया कि अभी रॉइटर्स रिसर्च हुआ था त्रस्ट वर्दी हम हैं अंडावटेडली विए नमबर वन ट्रस्ट वर्दी चैनल इन दे कंट्री बाकी सब बहुत पिछड़े क्योंकि जब क्रेडिबिलिटी की बात आती है तो मैंने हमेशा बताया कि हम सचाई फैक्ट को पकड़ते हैं जो सच है वो दिखाते हैं वी डॉन्ट मॉडिलेट होता है कि सेंसेशनलाइज करने के लिए उसको लोगों को आकरशत करने के लिए हम छेड़ खानी नहीं करते ह देखे हैं तभी हमारा डीरी निउस का जो लोगों भी आप देखें इस अ ओनी निउस कम्प्लीटी निउस शुप्लीटी निउस के सकते हैं कि जो मैं दिखा रही हूं अपने चानल में इस हंड़र्ट परसंट एक्यूरेट ऑं क्रेडिबल इस पे जनता हम पर भरोसा कर सक जहां तक आप देखें हम समय के साथ सही में बहुत चेंज किये हैं अगर मैं याद दिलाओ बाकी चानल जैसे सोशल मीडिया पर आ गए बीवेर और और वीर और अल्स हाविंग गुड प्रिसेंस अन सोशल मीडिया सभी चानल्स आप पे हैं हम लोग 2015 में मुझे आद है मैं उस समय एसिस्टं डिरेक्टर सोशल मीडिया थी और हमारे मंतरी अरुन जैटली जी थे अधिडी न्यूस का सेपरेट अप निकला था हम लोग काफी काम किये उस पे कि जनता तक सही ख़बर पहुच सके क्योंकि अब देखिये लगभग इस लाइक पंदरसों के करीब बिल अब ही मैं याद एक्जाक बता दूं तो इतने मोबाइल यूजर से उनके उनके पॉपस फुली कि हम यंग यंग स्टास को पकड़ें या फिर जो जनता टीवी नहीं देख पार क्योंकि एक हाउस होल्ड है उसमें एक टीवी है दो तीवी है तो सभी तो टीवी नहीं पार्फ पर लाए हुए हैं तो हर तरह से हम जनता को काटर कर सके अभी बरतमान सिपी में अभी चेक्निलोजी के हिसाब से हम लोग प्रेड़ रही हैं यह बहुत अच्छी पहले की हम लोग समय के हिसाब से बडल रहे हैं और अगर बदलाब नहीं होता ठहरा पानी इक आग के बढ़ रहा है और उपर वाले की महरबानी रही विवल अभी तो सिर्फ ट्रस्ट वदी हैं मेभी इंद कहिए लोग प्रेता में भी हम लोग प्रिय हैं क्योंकि अभी जो ट्यार्पी का गेम था पहले का बंद हो चुका है तो उतना मैंने पहले बहुत था कि नहीं ट्यार् इसलिए प्रचार मिले गाए कि आत्मीर्फर भारत पर प्रछसाइब양 रहा है तरो के इसलिए को का प्रचार मिलेगा हा जå जन्ता तक पहसा है तो का कना दुण को miniature on Australia बहुत वह ता तफ टाइम था एक्रॉस्ट ग्लोब बहुत टाइम था जहां हर देश च्रगल कर रहा था अपने आपको एक्स्टाइश करने के लिए कैसे बच के रहे हैं अपनी जनता को कैसे बचाए हमने अपना ही ठीका बनाया अपने देश में इतने लोगों को ठीका करन कर दिया और लो जाना चारा है उसको पता है कि मैं टीका लूँगा तो बच जाओंगा कोई परिवार ऐसा नहीं होगा जिसने किसी अपने को नहीं खोया होगा और उस दौरान सबको लगा कि नहीं टीका क्यों लेना जरूरी है और इसमें अभीकें से कि हम लोगों के लिए लोगों ने कैम बहुत सारी ऐसी योजनाय हैं जो कि कभी आप प्राइव चानल में नहीं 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 देखेंगें मगर हम दिखाते हैं और सबसे मज़दार वाकिया मैं शेयर करूं मैं पत्रकारों के साथ बैठी हुई थी तो किसी ने आकर वोला पत्रकार ने दूसरे प्राइव चानल का अब आप लोग क्या करते हो यार देखो इतना मैंने इस तरह का आप कहां कहां से ख़च के निकालती है कि हम लोग वो डाट पढ़ती कि दूरदर्शन जब कर सकता है तो तुम लोग क्यों नहीं कर सकते हो तो तो दाट इस तेंग कि हम लोग पॉजटिव सखरात्मक कॉंट विविदा कि सीमाओं में खबरे देती हैं सूचना देते हैं तो यह दूरदर्शन कर सकता है क्योंकि दूरदर्शन को कमाई से मतलब नहीं हमें हमारे जंता सूचित हो रहे है और कहिं कि अगर आप आप बांकी चैनल से देखें तो हम लोग कभी भी निउस कहें सब्सक्र को हम लोग कंटेंट पर फोकस करते हैं तो इस नोट की जादा लोग मुझे देखें आइबॉल्स मेरी तरफ आए तो मैं कुछ भी कर लूगी ऐसा नहीं है हम लोग कंटेंट बहुत अगड़ा होता है बिल्कुल हम अर्थ पून कारेकरम दिखाते हैं और इसके जरिये ही अप बात करते हैं तो इसका सफर काफी लंबा समय से रहा है और यह सफर निरांतर जारी है पहले कुछ और था लेकिन आप कुछ और है बदलते समय के अनुसार आपको क्या लगता है विश्व अस्तर पर राष्ट्य अस्तर पर जो दूरदर्शन है कितना बरा प्रभावशाली है वह चोरा है लोगे को और और एक बरावर्ग जो दूरदर्शन का दर्शक है क्या लगता है अब है कि आप यह पहले जो सबसे पहला जो हमनोंने का लगत बनाया था सेरेल का रूप में वह लखन दूरशन का था बीबी नातियों वालिए उसके बाद बहुत सारे हमारे दर्सक भी जानते हैं आप लोग जानते हैं कि जो स्टिरियल था हम लोग बुनियाद सरकस होजी और सबसे बड़ी बात जैसा कि आपने कहा है कि क्या प्रवाव है इसका प्रवाव पहले तो था ही रिपीट कार्चक्रमों भी प्रवाव आज इस लॉकड़ भारत जो दिखा कर हमने जो मिसाल कायम की और जो रिकोर्ड बनाया ट्यर्पी का वो किसी प्रवावेट चैनल में नहीं है तो यह मैं बता रहा हूं कि हमारे कार्चक्रमों के बिसुत इतना इतनी है और दूसरे जो जन सरोकार के कार्चक्रम होते हैं विकास को दर्साने वा तो देश में कुछ राष्टी दिवस भी हैं जैसे सुतरता दिवस गड़तन दिवस उस कार्चक्रमों के कवरेज और उसकी प्रसारण भी केवल दूर दसनी करता है उस दरवान आप टीर पी टीर पी की बात करेंगे तो आप सारे चैनल बहुत नीचे हो जाएंगे इसलिए कि आज भी हमारे कार्चक्रमों की गुड़वाता बिस्वसंदा इतनी ज़्यादा है कि लोग उस पर भरुसा करते हैं और सबसे बड़ी बात है कि दो तिन और अपको उधारूं बता रहा हूं मैं परिवार नियोजन के कार्चक्रम और आज लोगडाउन में जो कोरोना के कार्चक्रम जो हम लोग यह रिए तनी विस्तार से और लोगू के जंजन तक पहुंचाया है कि इसलिए हमारे चैनल की बिस्वस्था पढ़ती है और जैसा कि सुझता जी ने बिए बीस्वस्था त इतने ज्यादा हुआ है कि हमारे अधिकारी बेठे हुए आपको बताएंगे कि अब किसी प्राइवेट चैनल से हम कम नहीं है जो हमारा सफर है लोगाइन, हाइवेन, बीटा कैम, डीवी, सिपिरो, प्रो, बीयारडी और वो फॉर्मेट हाइवेन, और वो डीटी एज, ट्रं होती है, आज की ब्रेकिंग खबर, यह ब्रैकिंग नीस हम इससे एतार है यह हुड हमारे अंदर नहीं है शायद इसलिए हम सबसे गुणवट्ता, हमारी लोगप्रेथा सबसे अधिक है यह हम्परेथा सबसे है कि हम कॉम्पटीरशन में करेंट की बात感ि कर्दे मुदता में में हम कहा पुंचय अगर कि यह आने वाले दिनों में अक्या समय कुए यह अपने नजर नजर से दह cheaper निए या होने वाली तो सब्सक्राइए में ड파 टा ट यद एक दो हम लोग ज्यादा बताएंगे। टेखनीकली हम लोग आने वाले दिन में अभी एट पार विट आल प्राइवेट चैनल हैं और सेटलाइट पे हैं और डिजिटल ट्रांस्मिशन हमारा भी चल रहा है अनलोग से हम धीरे धीरे सिफ्ट कर रहा है और कुछ ही जगा बचा जाए अनलोग मेस्के अप्रीन से जूर संग हैं सैटलाइट एठी वो सब हही देफिनेशन gibt है और हफी भी देखते होंगे प्राइवेट में है चैनल में कुछ कुछ चैनल ही है किसी के दो चैनल है और deer मau चैनल में हमारे जिटने 32 चैनल अभी चलेंगे चेटरीयक किए उतने भी काफी इंप्रूब कर देखने वाले को टेकनिकल का इंप्रूब कर लोग को इंटेस्स बढ़ेगा और आज के डेट में जो भी टीवी मिल रहा है आप पर्चेस कर रहे हैं जो भी तो लोग के मन में जागरुकता यह भी है कि जानना चाहते हैं कि दूर देशन कब फुल एच् आगे बात यह है कि अगर पुरी इंडिया में अगर बात किया जा तो 700-800 जो चैनल से वह यह पर आते हैं उसमें हमारा एक अपना चैनल है जो सबसे अलग है और सबसे आगे भी है इन सब की बीच लगातार दूर देशन कंडिया बना है अपने वह नहीं पर हो या पिर कोई जूजनाय हो या पिर कोई भी सिक्षाह स्वासों तराम चीज़ों को लेकर क्या लगता है कि हमारा कंटेंट को लेकर जो हमारी जो महत्रपून अगर जिववारी होती है तो बहुजूदासरे में दूर दर्शित की क्या क्या दिखाए कि जनता मुझे देखें और सही बात है जो वह दिखाते हैं जैसे पूर इंस्टेंस मैं बता हूं आँ आँ इस देखने कि लिए बांकी चैनल क्या दिखा रहे हैं तो एक चैनल प्राइट मैं खोला तो उसमें देवर शोंग की एक अधर नगी फर्स फ्लोर से नीचे खूते हुए और उसी वन मिनिट या फॉर्टी सेकेंड के वीडियो को वह आधे एक घंडे तक रिपीट करते रहे हैं तो आज अधर दर्शक मैं सोच रहे हूं मैं नीज यह प्राइब चैनल नहीं सोचते हैं मगर हमें सोचना होता है क्योंकि हम कभी नहीं चाहेंगे कि किसी बच्चे का भविश इस तरह से चौपट हो जाए क्योंकि बारवार लोग खो सकता है उसको स्क्रीन पर दिखाएं कि देखो तुम फूडी थी ना तो दिस वी किनाट तो यह जो मॉरल रिस्पॉंसिबिलिटी है एथिकल रिस्पॉंसिबिलिटी है ऐसे सभी चानल को फॉलो करना चाहिए और हमारे बहुत सारे PCI संस्थान भी है जो कि रिगूलेट करते हैं मगर फिर भी कभी कभी वो पत भ्रमित हो जाते हैं पत ब्रष्ट में कौंगे क्यो हो जाते हैं बट हमें इस चीज पर लगाम रखनी होती है हम लोग इसमें बहुत वी है वेरी क्लियर पॉलिसी कि हमने जनता का हित देखना है जो जनता के लिए सही है मान लीजे अगर पॉपलेशन है हमारा और उसमें से 30% आबादी को फुहरता पसंद है तो रिखने फुह हमारी पॉलिसी है एक एक राष्ट जो श्रेष्ट राष्ट बनाने का उसको हम उस पर ठीके रहेंगे जिसको हम फॉलो करते हैं हम उस तरह से बस कहिए कि खुद को पॉपुलर बनाने के लिए कुछ भी कर जाए एक ही चीज को जो वी शुट नॉट डू उसको बार बार घ करात्मत चीजें हमारे समाज में हो रहे हैं अभी जो क्यूंकि बरतमान की मैं बात करूं पिछले डेड़ दो साल में सिविल सोसाइटी ने बढ़ चड़ कर काम किया है जो कि पहले हम उतना नहीं देख पा रहे थे मगर अभी व्यक्ति गत रूप से भी एक एक प्रशन वहम काम कर रहे हैं और यह चीज आप कहीं और नहीं देखेंगे मैंने का कि मुझे टोक गया था कि माडम अपि यह क्या करती है जो हम लोगों को डाट पड़ती है कि जब दूरधर्शन करा तो आपको नहीं सकते हो और सब्सली यहीं तो है कि अगर मैं सही हूं मैं मैं सकरात्मक हूं तो मैं सकरात्मकता फैलाओंगी तो similarly दूरदर्शन इस प्रेटिंग एक्षाम्पल कि हम किसी भी चीज को पॉस्टिव वे से भी दिखा सकते हमारा गुद निव्स कि इतनी नकारात्मकता आप खोलने तो सही माप डिप्रेस हो जाएंगी जैसे कल परसों की खबरी महिला कल की खबर किसी महिला को तालीबानी पीट रहे हैं तो बार बार आप देखेंगी तो होता है कि वह पीडा आप जहलते हैं तो ठीक है कि इतनी चुझ के प्रसुटों कोड़ीए टेंगी दिखाना हां मगर Sattya के है दो हम समधान मुन परसूं के फिर दूप खोब ही मिता है कि अपने फिरमें लुच्य परमीफ सही कहते होटने से तरीक के समधान लया है यह नहीं कि उसकी होड में हम अपने प्रोग्राम को फूहड बना दें या फिर समाचार में ऐसा कंटेंट दें की और बहुत मजालेदार हैं मजालेदार ख़बर दिखाने के चक्कर में हम चौपट कर दें भी रोंडूदार कि जो भी चैनल से हैं साथ वार्चा उनकी जो संक दूरदर्शन और टीवी का इतिहांस एक है क्योंकि जब शुरू ही हुआ था तो उस दौरान से दूरदर्शन बड़ा मज़दार है जब कलर टीवी हमारे भारत में आया था क्योंकि मैं अपने मेरे सहकर में मुझसे डिसकस कर रहे था क्योंकि उस दौरान तो हम लोग जन जनता सीधा एशन गेंज देख सकें तो वो लोग बताते हैं कि उस दौरान टीवी के सामने पूरी लंबी लाइन और बहुत बड़ा घेरा लगता था जब वो लोग उत्साह के साथ देखा करते थे दूरदर्शन को तो वो हमारा उत्साह है वो एक्साइपमेंट आ फील कर पुब्लिक ब्रॉड्कास्टर एक लौते और टेस्ट्रियल सेटलाइट ट्रांसमिशन दोनों देते हैं तो हमारी रीच बहुत अंदर तक है रूरल एरिया में तो डेफिनिटली हम है डेफिनिल हां केबल है के सटलाइट से जा रहा वहां तो लोग देख रहे हैं कि प्रा की बात आती है जब क्रवार के साथ बैट के देखने की बात आती है तो सबसे बैस हमारा दूर दर्शन होता है लौकर हम किसी से प्रतियस परदा की होड में नहीं है हम बिलकुल अलग है और अनोख है है अनूठ है और देश में एक मात्रे इसा हमारा चैनल है जो मर्यादा म राजीर जी आप से जानना चाहाँगी इतने वर्श cash आपका सफर रहा जहे कुछ अपने दिल्चस्प आनूभाई श्रू राएखन के साथ है कुछ साजा के रगार क्ला चाहेंगे जुछ आजको निकाम करती हैं कि दूश्रों में विशा थे अगर जितना रिच हुआ है इसमें टेकनिकल ही सबसे वड़ा हाथ है लेकिन आपको यह पता हो कि दूर दर्शन वर्ड कहां से निकल के आया मेरे विचार से सदेयों करता है कि महा भारत में जब संजी दिव दिर्ष्टी में कुछ Tádyब कर दो को कर दो रहा था दिर्शन उसको सुना रहा थे दिर्ट रास्ट को तो आज और वहां से टेकनिकल निकाला गया और आज की डेट में दूर दर्सन में दूर का दर्सन करा रहे हैं हम उसी से और इसकी क्रेडिबिलिटी तो ऐसी है कि आज भी आख बंद करके चैनल चनलाजी जो लोग कहें यह दूर दर्सन ही है तो मतलब मेरा जो 30 साल का अनुभव है उसमें यह कि हमने 92 से लेकर 2005 तक प्रोजेक्ट में रहे ऐसे रिमोट एरिया में हम लोगों ने टीवी टांस्मीटर लगाया ले लदाग जहां पर आज भी कोई भी प्राइवेट चैनल नहीं है ले लदाग कारगेल जहां पर साल में त प्रोजेक्ट में थे बाद में वहां पर हर जगाए उस जमाने में 95-96 की बात बता रहे हैं जहां कोई चैनल नहीं था केवल दूर्दर्सन था और वह वी 24 वाई 7 था मतलब रात में 12 बज़े बंद होते थे ट्रांस्मिटर और शुवा पांच में से फिर चालो हो जाता था लुए बदलाव हम देखे न दूर्दर्सन का और उस एरिया में एवेन रिमॉट प्रिया गाउं में आज भी आप जाएंगे तो वह दूर्दर्सन इंद बैकि बादा यह बोगिल और आप देख रहे हों लेकिन वह दूर्दर्सन जानते हैं दूर्दर्सन के वर ग्रम हो जादा है कि तो ग्राम में ज्यादा इंट डिश लोग पो रहाना है बाकी चैनल के लोकल बनाते हैं में लेह में लेह के बनाएंगे स्री नगर का इड़ाइगा और वह लोग को दिखाता है तो जादा इनिका है और था फूला अज जब हम लोग डीटीटी पे चले गए तो ए दिखा रहा है और लोग उसी चैनल को देख सकते हैं तो यह है टेकनिकल जितना हम लोग आगे बढ़े थे इतना और छे मने कंदर जब हम एजडी पे चले जाएंगे तब हमारे पास टोटल बत्रीस चैनल एजडी पे चलेंगे यह हमारा अपना है सफर बहुत अच्छा रहा अब ज्यादा दिन बचे भी नहीं है लेकिन तीस साल बहुत अच्छा रहा है और हमें काफी इस बात की सटिस्फेक्शन है कि हमने जो दूरदर्सन के लिए किया प्रजेक्ट में उस जमाने में प्रजेक्ट लगा करके ऐसे रिमोट इलाका में जह कोई फैसलिटी नहीं थी मतलब कि आप अभीदम में वाइल है सब कुछ है उसमें कुना कोई मॉवाइल ना कोई टेलीफोन तक नहीं था आपको वैसनव देवी में अर्थकवारी के बीच में प्रजेक्ट था वो भी हम लों किया अज भी यादे हैं सुने ही यादे हुबस कि आप अाफा द्धावी में हरो़ोर्य बशाय कि में लोग किसी का नाम जानते हैं हैं दोदर शन पहले भी हैं और आगे भी रहेगा और लोग हर तरह जो के जो लोग हैं इस चैनल का नाम भी जानते हैं देखते भी हैं और इसका रीच भी उतहीं सबसे ज़्यादा है अपके पास आना चाहेंगे एक बड़ी बात है दुरदर्शन के अगर हम पास्ट को याद करते हैं तो अतीत की खुब दुरदर्शन को लेकर जो दुरदर्शक हैं उनके पेक्षाय क्या होनी चाहिए क्या बड़ा एक्सपेक्ट है उसको मैं पूरा कर दे रहा हूं कि जो पोजेटिव नीज हम दिखाते हैं वो गुड नीज की इनों बात करी एक कार्च करम है समचार परमनता है समचार चैनल और जाने कि कुछ प्राइबेट चैनल जो को आगे बढ़ाने के किया तो आज हमारे पास क्रिसी का एक चैनल भी आ अब आपकानल में उसमें उसमें परेगन सोच की तरह किसी बढ़ावा को दे रहा है और कार्जक्रम तो कई तरह के चैनल यह और सब जो सबसे बड़ी बात नहीं है, कर दिखाते हैं और सरकार की उजनाओं को बढ़ाने में जो हमारा हाथ है किसी नीज चैनल कर नहीं है इसलिए मैं कह सकता हूं आज भी हमारे चैनल हमारे काचकमों की हमारे कंटेंट की विस्षशनेता है और पहुंच के बारे में जैसा आगी सिना साब कि लेह तक और बहुत रिमोट और दूर दूर तक हमारे काचकमों की पहुंच है खासकर आज जो नया चैनल है आज तो हमारे चैनल सोशल मीडिया पर भी है तो इसलिए हम आज भी कह रहे हैं कि आज भी हम परतिस वादा में किसी से पीछे जो जानकारिया हमारे बीच लगे जो जो जानकारिया हमारे बीच लगे जो जो आज आज पर सके हैं वाकर में आपके साथ भी सहधा करके हमें बहुती खुशी हमें और हश हो रहा है और दूर दर्शन का बास्ट वह अस्थापना दिवस हर्ष्व लास के साथ यही है जो हमारा लगतार जो लक्ष है आप तक पहुंशनी की कोशिश है और जो रीच्ट है पूरे विष्व की जड़ को हिलास आ दिया और इस मुश्किल भरे वक्त में भी दूरदर्शन बहुत ही अडिक खड़ा रहा और अपना जो कर्तव उसका निर्वान करता रहा तो यह जो अनुभाव रहा यह जो पूरा समय रहा आप इसे कैसे देखते हैं क्या बताना चाहें अब प्छले साल में डीडी बिहार ने काफी काम जे दुटनेंट फूर देख साल में जितने भी स्टुडेंट्शन की दृओं उँन blurफय मेरा विद्द्याले मेरा विद्द्या यह प्छले साल अपरिल से सुरूरुइया लोगडाउन के साथ और आज भी चलना है इसकूल तो बंध है लेकिन और ये चार ये पांच घंडे का डेली प्रोग्राम चलता है पांच घंडे का चलता है इससे बड़ा एक्षिवमेंट बिहारवासियों के लिए और जो हम दुरदर्शन ने दिया किसी चैनल नहीं है और देख साल में हम लोगों ने भी आपना में अफसर ढूंडा बहुत से ऐसे काम करा है जो हमारे मानिनी प्रधान मंत्री की द्वारा उनसे प्रेडित होकर जैसे सफाई अवियान करा है हमने पर पॉल्यूशन पर हमने काफी कुछ काम किया रेन हर्वेस्टिंग पर काम किया यह सब पैने डेमिक को हम लोगों ने यूज किया जिसमें हमारे न्यूज विंग का भी काफी बड़ा और प्रोग्राम विंग का इन सब का काफी सपोर्ट रहा सब कुछ यह मिला और यह एक तरह से देश सेवा है छोटे साम लोग की तरफ से देश सेवा है बिलकुल राके की हमारे साथ है जिन से हमारी बाचीत हो रही है लेकिन इसके पीछे बहुत सारे लोगों की मेहनत और मशक्कत होती है जिसके बाद एक खूबसूरत सा कारेकरम आपको देखने और सुनने को मिलता है इसलिए प्रसार भार्ती के सदस्यों के नाते तमाम प्रसार भार्ती के स पर उत्रा है उसी तरह अपना जो जिम्हदारी है वो आगे में निर्बाहन करता रहेगा आज का मारा कारिक्रम का जो अंक है आपको कैसा लगा खत लिखकर हमें जरूर बताएं अपने विचार को साजा करें हमारा पता जरूर नोट करें और उठाएं कागज और कलम लेकिंग बिहार दूर दर्शन केंद्र पतना फ्रीजजारोट पतना आठ शुने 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 एक हमारा इमेल आइड़ी है डायक्तर डिटी के पतना एपट जीमल.com और इसके साथ आपको यह बता दें की दूर दर्शन भिहार पर और कौन-कौन से ऐसे खास कारिक् संकत मोचन हनुमान और इसके साथ आज हमाई जो तीन विशिश्टती थी आए आपको हम तहे दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे आप कारिक्रम में आए इतनी सारी दिल्चस्प बाते अपने अनुबहों इतनी सारी जानकारिया साजा कि आज के विशेश दिन पर आपको बह हमारे दसकों को भी दूर दसन दिवस की बहुत बड़ी बदाईयां और सुप कमने नमस्कार